Hi everyone, once again welcome to archaeological point. मैं Sohan Gupta. दोस्तों, इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूँ कुछ ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि शुरुआती archaeology से संबंधित हैं। ओके, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और कई बार जो एग्जाम में पूछे गए हैं, तो उससे संबंधित लगभग 20 से ज़्यादा क्वेश्चन हैं इस वीडियो में जो हम डिस्कस करेंगे। सो आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा एंड उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको जरूर पसंद आएगा। जो पहला पॉइंट है वो ये है कि भारतीय प्रागैतिहासिक काल के बारे में जानकारी देने का श्रेय डॉक्टर प्राइमरोज को जाता है। ये पहले व्यक्ति थे जिन्होंने जो है कि 1842 ईस्वी में कर्नाटक के रायचूर जिले में स्थित एक साइट है, इसका नाम है लिंगसुगुर। यहाँ से इन्होंने जो है कि प्रागैतिहासिक उपकरण की प्राप्ति की, जिनमें जो है छुरे और तीर थे और ये दोनों चीज़ें जो है कि पत्थर के बने हुए थे। ओके, और इसके बाद जो सेकेंड पॉइंट है वो ये है कि 1853 मतलब अठारह सौ तिरपन में जॉन इवांस ने जबलपुर के निकट नर्मदा नदी के किनारे से प्राप्त पत्थरों का एक विवरण प्रस्तुत किया। पत्थरों से मतलब है कि स्टोन टूल से। ओके, इसके बाद जो पॉइंट नंबर थ्री है वो ये है कि भूतत्ववेत्ता मतलब जियोलॉजिस्ट रॉबर्ट ब्रूस फुट ने 13 मई सन अठारह सौ तिरसठ को तमिलनाडु के पल्लवरम से, कहाँ से? पल्लवरम से लेटराइट ग्रेवल निर्मित प्रथम पूर्व पाषाणकालीन उपकरण प्राप्त किया। इसलिए इन्हें जो है कि भारतीय प्रागैतिहास का जनक भी माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि जो है कि इनका जो ये स्टोन टूल इनको मिला था वो ऑथेंटिक था। ओके, इसके पहले जो मिला था वो तो मिला ही था, बट इनको जो ऑथेंटिक माना जाता है और बाद में इनको जो है कि भारतीय प्रागैतिहास का जो है फादर भी माना जाता है, मतलब father of Indian pre history. Okay, इसके बाद जो देख लेते हैं नाइनटीन थर्टी फाइव में जो फोर पॉइंट नंबर फोर है कि डिटेरा एवं टी टी पीटरसन के नेतृत्व में महत्वपूर्ण खोज हुआ। येल कैम्ब्रिज विज्ञान दल की तरफ से ये लोग आए थे और शिवालिक पहाड़ियों की तलहटी में इन लोगों ने जो है कि एक्सप्लोरेशन किया था काफ़ी पोतवार के पठारी भाग में। ओके, जहाँ से इनको कई जो है कि मानव के स्केलेटन मिले थे जो कि काफ़ी अर्लीस्ट थे, और वो मानव के नहीं बल्कि बल्कि कह सकते हैं कि जानवरों के थे। ठीक है, इसके बाद आगे बढ़ते हैं नाइनटीन फिफ्टी में देख लेते हैं स्टुअर्ट पिगट की प्रसिद्ध कृति है जिसका नाम है प्रीहिस्टोरिक इंडिया। ओके, ने भारतीय प्रागैतिहास अध्ययन में एक नई दिशा दी। इसके बाद जो पॉइंट नंबर सिक्स है वो ये है कि प्रागैतिहास या प्रास्तर युगीन संस्कृतियों को पहली बार डेनमार्क के विद्वान सी जे थॉम्सन ने 1820 ईस्वी में मानव इतिहास को कोपेनहेगन संग्रहालय की सामग्री के आधार पर तीन भागों में विभाजित किया। तो किसने किया? सी जे थॉम्सन ने किया। ये डेनमार्क के थे। ओके, और यहाँ पर एक संग्रहालय था जिसकी सामग्री के आधार पर, मतलब वहाँ पे जो चीज़ें मौजूद थी उसके आधार पर जो है कि इन्होंने तीन भागों में जो है कि डिवाइड किया ह्यूमन हिस्ट्री को, मतलब मानव के इतिहास को तीन भागों में डिवाइड किया। जो पहला है वो आपका पूरा पाषाण काल था, सेकेंड मध्य पाषाण काल, और जो थर्ड है वो आपका नौ पाषाण काल। किसने डिवाइड किया था? सी जे थॉम्सन ने। इसके बाद पॉइंट नंबर सेवन है आपका महाराष्ट्र की बोरी ठीक है, यहाँ पे आप देखेंगे तो एक साइट है जिसका नाम है बोरी साइट है, और ये है आपका कहाँ पे, महाराष्ट्र में है। तो महाराष्ट्र की बोरी साइट असोलियन साइट है और यहाँ से जो है कि चौदह लाख की डेटिंग है, लेकिन यहाँ पे कंट्रोवर्सी है। ओके, कुछ लोग इससे कम मानते हैं। तो आपको पता होगा अर्लीस्ट साइट आपका अतरमपक्का में, उसके बाद जो है कि ट्वेल्व लाख की रेटिंग है आपका ईसामपुर का। यहाँ से एविडेंस है आपका तोबा इरप्शन का, मतलब ज्वालामुखी के राख का एविडेंस आपको यहाँ से मिलता है बोरी से। इसके बाद आगे देखेंगे तो ज्वालापुरम से भी आपको देखने को मिलता है। ज्वालापुरम जिसका मतलब है सिटी ऑफ फायर, मतलब ऐसा शहर जो आग का शहर हो। इसके पीछे का जो रीज़न यही है कि यहाँ पे भी आपको टोबा इरप्शन मिलता है। Okay, and archaeological site in Kurnool district Andhra Pradesh में है और ये साउथ इंडिया में है। ओके, इसके बाद आगे देख लेते हैं, यहाँ पे जो लिखा हुआ है कि so so hominid habitation before and after the Toba event 73 के, मतलब यहाँ पर जो है एविडेंस मिलता है कि तोबा इरप्शन जो हुआ था तिहत्तर हज़ार साल पहले, ओके, जिसकी डेटिंग थी, इसके होने के पहले भी यहाँ मानव रह रहा था और उसके बाद भी मानव यहाँ पर सर्वाइव कर रहा था। इसके एविडेंस जो है कि आपको ज्वालापुरम से मिलते हैं, इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो जो इसके बाद साइट है वो आपका नाइन्थ नंबर का है जो कि अतरमपक्कम है। इसके बारे में आप लोगों ने जानते होंगे, अगर नहीं जानते तो फिर भी जान लीजिए। ओके, चेन्नई से लगभग साठ किलोमीटर के आसपास ये साइट पड़ता है और ये ओल्डेस्ट नोन स्टोन टूल आपको यहाँ से मिला है इंडियन कॉन्टेक्स्ट में। इससे पुराना स्टोन टूल अभी तक कहीं से नहीं मिला है, ठीक है। और ये मद्रासिन कल्चर का साइट है, इसकी रेटिंग है 1.5 मिलियन ईयर एगो, मतलब 15 लाख साल पहले। और यहाँ पे जो खुदाई हुई है वो जो है कि डॉक्टर शांति पप्पू प्लस अखिलेश, ये दो जो आर्कियोलॉजिस्ट है जिन्होंने यहाँ पे खुदाई की है, राइट। और यहाँ पर जो है कि मिडल पैलेोलिथिक की रेटिंग है, जिसका रेटिंग है आपका तीन लाख पचासी हज़ार साल की डेटिंग यहाँ से आपको देखने को मिलता है, plus minus sixty four thousand, मतलब इतना कम ज़्यादा हो सकता है। ओके, तो लगभग तीन लाख पचासी हज़ार की डेटिंग है मिडल पैलेोलिथिक, कहाँ से, अतरमपक्कम से, इसलिए भी ये साइट काफ़ी इंपॉर्टेंट माना जाता है। ओके, इसके बाद आगे चलते हैं। आपने अरुण सोनगिया का नाम जरूर सुना होगा, यहाँ से भी कई बार क्वेश्चन बने हैं। ओके, तो अरुण सोनगिया जो है कि उन्नीस सौ बयासी में मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले के हथनोरा, जो कि नर्मदा नदी के तट पर, उत्तरी तट पर स्थित है, नामक स्थान से होमो इरेक्टस को प्राप्त किया था। एक खोपड़ी इनको मिला था वहां से अरुण सोनगिया जी को। ओके, इसके बाद भीमबेटका गुफा खोजने का श्रेय वी एस वाकणकर को जाता है, जो कि उन्नीस सौ सत्तावन या अट्ठावन के आसपास इन्होंने जो है कि खोजा था भीमबेटका को, जहाँ पर आपको अपर से लेकर मेसोलिथिक और नियोलिथिक तक के प्लस लेटर पीरियड तक के भी आपको रॉक पेंटिंग्स देखने को मिलता है। और यह असोलियन साइट भी है भीमबेटका। ओके, पॉइंट नंबर जो ट्वेल्व है वो आपका ये है टोंग बेबी फासिल की पहचान किसने कब किया, तो रेमंड डॉट ने किया था। कब किया था? 1924 में। किसने किया था? रेमंड डॉट ने। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है।
इसके बाद जो पॉइंट नंबर थर्टीन है उसको देख लेते हैं। वो ये है कि अंतिम हिमयुग कब हुआ था। ये क्वेश्चन अभी तक पूछा नहीं गया है, मगर पूछा जा सकता है। इक्कीस हज़ार पाँच सौ साल पहले अंतिम हिमयुग हुआ था। हिमयुग का मतलब यह है कि चारों तरफ जो है बर्फ़ ही बर्फ़, सब कुछ जो है बर्फ़ में दफन हो गया था, राइट। उसके बाद फिर से जो है कि ज़िंदगी मतलब लोगों की शुरू हुई। इसके बाद फोर्टीन की बात कर लेते हैं। जो पॉइंट नंबर फोर्टीन है वो ये है कि भारत में उगाए गए चावल के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिला हुआ है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है लहुरा देवा, संत रविदास नगर। ओके, और गेहूं के मामले में अगर बात की जाए तो मेहरगढ़ सबसे पहले आएगा। अर्लीस्ट जो है कि डोमेस्टिकेशन के भी प्लस कल्टीवेशन के भी एविडेंस आपको वहीं से मिलते हैं। कहाँ से? मेहरगढ़ से मिलता है। इसके बाद जो अगला पॉइंट है फिफ्टीन नंबर, वो ये है कि ऑस्ट्रेलोपिथेकस अफरेंसिस, जिसको आप लूसी नाम से जानते हैं, इसकी खोज किसने की थी? तो डोनाल्ड जॉनसन ने की थी। इसकी रेटिंग की बात कर ले तो 3.9 से लेके 2.9 मिलियन, मतलब उनतालीस लाख से लेकर के उनतीस लाख साल इसकी रेटिंग थी। ओके, इसके आगे चलते हैं, पॉइंट नंबर सिक्सटीन देख लेते हैं। यूनिवर्सिटी ऑफ नालंदा जो पुस्तक है किसकी है? तो ये है आपका एस डी संकालिया जी की। ओके, पॉइंट नंबर सेवनटीन है, शिशुपालगढ़ गढ़ कहाँ है और किसने खुदाई यहाँ पर किया था? तो ये आपका खुद डिस्ट्रिक्ट उड़ीसा में है और बीबी लाल जी ने यहाँ पर खुदाई किया हुआ था। इसके आगे चलते हैं एटीन नंबर, रोल्टेज वेयर कहाँ कहाँ से मिला है? ये क्वेश्चन आ सकता है आपसे किसी भी एग्जाम में, ऑप्शन चार छः मिल जाएगा, उसमें आपको चूज करना होगा कहाँ कहाँ से मिला है। तो अमरावती से है, ब्रह्मगिरी से है, चंद्रवल्ली से है, कोंडापुर से है, मास्की, उरैयूर और मैग्रामम से है। ये साइट है जहाँ से आपको रोल्टेड वेयर देखने को मिलते हैं। रोल्टेड वेयर का इतिहास आपको पता ही होगा, किससे व्यापार हो रहा था, किस टाइम पीरियड में हो रहा था, ये सब आपको जाननी चाहिए। ओके, पॉइंट नंबर नाइनटीन है, भरहुत स्तूप किसने खोजा था? तो अलेक्जेंडर कनिंघम ने खोजा था। भरहुत स्तूप कहाँ पर है ये आपको पता होना चाहिए। पॉइंट नंबर ट्वेंटी है, धमेख स्तूप किस काल का है? गुप्त काल का है, पाँच सौ एडी का है। कहाँ पर है? सारनाथ में है। इसके बाद जो है एलोरा के बारे में बात कर लेते हैं। एलोरा कैलाश मंदिर आठ सौ एडी में किसने बनवाया था? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आपका कृष्ण प्रथम ने बनवाया था। और ये क्वेश्चन कई बार पूछा है नेट एग्जाम में, इवन एंट्रेंस एग्जाम में पूछ लेता है बी एच यू के या फिर अदर जगह भी। पॉइंट नंबर ट्वेंटी टू है कि विश्व में कपास उत्पादन सर्वप्रथम कहाँ हुआ था? इसका जो करेक्ट आंसर वो है मेहरगढ़, बलूचिस्तान में। इसके बाद पॉइंट नंबर ट्वेंटी थ्री है वो ये है कि ऑस्ट्रेलोपिथेकस अफरेंसिस की खोज कहाँ हुआ था? हदार साइड पे हुआ था, इथोपिया में। इथोपिया का जो कैपिटल है वो है अदीस अबाबा। जो पॉइंट नंबर ट्वेंटी फोर है और लास्ट है वो ये है आपका कि यदि क्षैतिज उत्खनन रेलगाड़ी है तो लंबवत उत्खनन रेल समय सारणी है। यह मार्टिमर व्हीलर के किस किताब में है? तो किताब का नाम है स्टील डिगिंग। ओके, सो उम्मीद करता हूँ वीडियो को पसंद आया होगा और।